नमस्कार, आप देख रहे हैं Rashtra Khabar और मैं हूं आपके साथ सोनू पांडे। सरपंच चुनाव को लेकर उम्मीदवार रात दिन एक कर वोट बटोरने में जुट गए हैं। इस बीच Rashtra Khabar की टीम ने धरातल पर पहुंचकर उम्मीदवारों से बात की और जानना चाहा कि आखिर इस चुनाव में क्या होंगे मुद्दे और मसले। साथ ही इस बात पर भी चर्चा हुई कि जनता किसे चुनेगी गांव का मुखिया और कौन होगा गांव का भविष्य। तो चलिए देखते हैं चुनाव को लेकर क्या है गांव की कहानी, खुद उम्मीदवार की जुबानी।
नमस्कार, Rashtra Khabar में आप सबका स्वागत है। आज हम ऐसी पावन धरती पे पहुंचे हैं, ग्राम पंचायत शहर। आज ऐसे सूरवीर की बात करना चाहूँगा, प्रेम सिंह चारण, जो कि इसी धरती से हैं, जो शहीद हुए हैं। उस धरती पे आज चुनावी सरगर्मियां तेज हो चुकी है। आज हमारे साथ किरताराम जी चौधरी आए हुए हैं, जिन्होंने चुनाव मैदान में ताल ठोकी है। किन मुद्दों को लेकर ताल ठोकी है, ये पूर्व में रिटायर्ड टीचर भी रहे हैं, जानते हैं इनकी जुबानी क्या मुद्दे हैं, क्या मसले हैं। सबसे पहले सर, हमारे चैनल में स्वागत है आपका।
नमस्कार।
गुरुवार बात करें, किन मुद्दों को लेकर आप चुनाव मैदान में उतरे हैं?
मैं तो यही है कि भाई जितना मेरे से हो सकेगा और जो सरकारी योजनाएं होगी, सामाजिक सुविधाओं की योजनाएं होगी और जिन लोगों की आय कम है, जो भूमिहीन है, प्राथमिकता उनको दी जाएगी। और आवागमन के जो रास्ते हैं, सड़कें हैं और जो आवास की सुविधाएं हैं, तो वरीयता क्रम से दिए जाने के लिए मैं तत्पर रहूँगा और मुझे मौका मिलेगा तो हर समय ग्रामवासियों की सेवा में ही समय व्यतीत करूँगा। ये नहीं है कि मैं उदासीनता बरतूँ। हर समय जो हमारे ग्रामवासी हैं तो उनकी सुविधाएं मेरी सुविधाएं समझूंगा।
सर, बात करें ग्राम पंचायत शहर की, यहाँ मुझे विकास नज़र नहीं आया। ऐसा क्या कारण रहा कि किसी भी जनप्रतिनिधि ने कोई विकास कार्य नहीं करवाया और कोई आवाज़ नहीं उठाई किसी जनता ने?
देखो, इतने ग्रामवासी हैं, ग्रामीण एरिया में रहते हैं तो पहले से ही सुविधाओं से वंचित रहे हैं। उन्हें इतना ध्यान नहीं है कि सड़कें किस प्रकार की होती हैं और पानी की सुविधाएँ किस प्रकार होती हैं और आवास किस प्रकार से कितनी राशि है, क्या है, हर मन आदमी को मालूम नहीं है। तो ज्यों ज्यों जागरूकता आएगी, लोग समझेंगे और उस हिसाब से ही काम होगा। और काम हुए तो हैं, लेकिन जैसे होने चाहिए उसमें कमी रही है तो हम प्रयास करेंगे कि कमियों को दुरुस्त करें और आगे ऐसा काम करें कि लोग हमारी आलोचना नहीं करें। जैसे हमारी पूर्व में शिक्षक की भूमिका रही है, वैसे ही हम आगे कार्य करने के लिए तत्पर रहेंगे।
सर, आप शिक्षा से जुड़े हुए हो, मैं शिक्षा पे ही एक प्रश्न करना चाहूँगा। कहते हैं ना, शिक्षा का ज्ञान सबसे बड़ा ज्ञान माना गया ग्रंथों में लिखा हुआ है। शिक्षा के प्रति ग्राम पंचायत का स्तर क्या है और शिक्षा के प्रति अगर जनता आपको सरपंच बना देती है तो आप क्या प्रयास करेंगे?
हम प्रयास यही करेंगे कि जो है, जो बीच में बच्चे छोड़ देते हैं, उन माता पिताओं से संपर्क करके उन बच्चों को आगे पढ़ने के लिए प्रेरित करेंगे। और जो गरीब निर्धन बच्चे हैं, उनके लिए छात्रवृत्ति हैं, जो अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति या कम आय वाले या भूमिहीन बच्चे या ऐसे बच्चे जिनके माता या पिता का स्वर्गवास हो गया है, उन्हें हम प्रेरित करने के लिए प्रयास करेंगे। सरकारी जो उन्हें सुविधाएँ मिलती हैं, उन सुविधाओं से उन बच्चों को वंचित नहीं रखेंगे, ऐसी मेरी जो उत्सुकता है।
सर, मैं बात करूँ बालिका शिक्षा की, यहाँ मुझे बालिका शिक्षा ऐसी खास नज़र नहीं आई और आप क्या प्रयास करेंगे?
प्रयास हम यही करेंगे कि बालिकाएँ बच्चों के बराबर आठवीं तक तो अध्ययनरत हैं, बच्चों की संख्या के बराबर। आगे बालिकाएँ क्या है कि आठवीं करने के बाद सेकेंडरी स्कूल की परीक्षा या बारहवीं की परीक्षा नहीं दे पाती है उतनी संख्या में, तो हम उन बालिकाओं के माता पिताओं संरक्षकों से निवेदन करेंगे कि उन बालिकाओं को इतनी पढ़ाई हो गई है आठवीं तक, दसवीं तक, तो उन्हें बारहवीं पास करावें और उन लोगों प्रेरित करके और बालिकाओं के लिए जो सुविधाएँ सरकार द्वारा मिलती हैं वो सुविधाएँ उन्हें दिलाएँगे, किसी प्रकार से उनको वंचित नहीं रखेंगे और उनकी जो शिक्षा में आगे बढ़ेगी तो हमें भी प्रसन्नता होगी।
सर, बात करूँ, आप चुनावी प्रचार के लिए जाते हैं, जनता से मिलते हैं, जनता मुद्दे भी बताती हो, ऐसी कौन कौन सी समस्या आ रही है जो जनता आपको बता रही है?
समस्या तो खासकर पानी की है और भाई घर घर सड़कों की है और जो आवास मिले हैं तो भी कुछ लोग वंचित रह गए हैं कि भी हमारे को आवास नहीं मिले हैं। तो हम वादा तो पहले नहीं कर सकते क्योंकि भविष्य में सरकार की सुविधाएँ क्या क्या आएगी और क्या क्या नहीं आएगी ये अभी पता नहीं है। तो जो सुविधाएँ आएगी तो लोगों को अंधेरे में नहीं रखेंगे और उन्हें पारदर्शिता से बता करके उन सुविधाओं को लोगों तक पहुंचाएँगे।
सर, मैं बात करूँ राशन प्रणाली और पेंशन योजना की। आज जब हमारी टीम गाँव में गई तो ये सबसे बड़ी समस्या बताई जा रही है कि किसी भी आम आदमी को राशन नहीं मिल रहा और बुजुर्गों को पेंशन नहीं मिल रही। आपके क्या प्रयास रहेंगे इनके बारे में?
देखो, राशन तो मिल तो रहे हैं, लेकिन मेरे को ये मालूम नहीं है कि कोई वंचित रह रहा है या पूरा राशन नहीं मिल रहा है या उसमें गुणवत्ता नहीं है या समय का निश्चित नहीं है। ये समस्याएँ हैं तो हम प्रयास यही करेंगे कि राशन जब आए किस माह का आया और सहकारी सोसाइटी में रहेगा और वहाँ पर ग्राम निश्चित कर देंगे और उस हिसाब से समय के अनुसार निश्चित तिथि पर राशन दिया जाएगा और इसमें किसी प्रकार की जो है कमी नहीं रहेगी, ऐसा हम प्रयास करेंगे और हमारी यही उम्मीद रहेगी कि राशन जिस व्यक्ति का है उसे ही पहुँचे और समय पर पहुँचे।
सर, मैं युवाओं के लिए एक बात प्रश्न करना चाहूँगा। युवाओं के लिए यहाँ रोजगार के क्या संसाधन है? जनता सरपंच बना देती है तो आपके क्या प्रयास होंगे?
अब युवाओं के लिए तो कोई ऐसी योजनाएँ लाने का प्रयास करेंगे जो गाँव में ही उनका कोई धंधा चले, गाँव में ही कोई छोटा मोटा कार्यक्रम जैसे लकड़ी का धंधा है या कपड़े बुनने का है या ऊनी कपड़े बुनने का है इस प्रकार की सुविधा होगी तो रोज़गार मिल सकता है। बाकी गाँव में रोज़गार के जो स्रोत हैं वो कम हैं तो प्रयास हम यही करेंगे कि ऐसा जो घर में ही बैठे बैठे कमा ले, जैसे सिलाई वाला है तो सिलाई का कार्य करे और कपड़े बुनने का है तो उसे भी आजकल होड़ा होड़ चलती है तो उसमें कपड़ा जो है, जो बाज़ार का है, मशीनों का है और उसमें हाथ का बना हुआ है तो उसमें कीमत में ही डिफरेंस है। तो हम प्रयास ये करेंगे कि कपड़ा बुनने वाले कोई सुविधा दी जाए ताकि वो अपने ही घर में अपना छोटा मोटा काम भी कर ले और कपड़े बुनने का है, कोई कसीदाकारी है, कोई सिलाई कला है, कोई ऊनी जर्सी वगैरह बुनने का है तो उसे परिवार में अगर एक दूसरा काम करते हैं और छिपी हुई बेरोजगारी समाप्त हो जाए, ऐसा काम करेंगे। छिपी हुई बेरोजगारी वो है जो बारह मास में चार मास खेती का धंधा होता है और आठ माह फालतू बैठे रहते हैं। तो मेरा प्रयास यही रहेगा कि लोगों के ये घर में जो अपने छिपी हुई बेरोजगारी है उसको कम किया जाए। पूरी तरह समाप्त तो होना अभी दूर है, लेकिन छिपी हुई बेरोजगारी कम होगी तो किसी महिला को धंधा मिलेगा और घर में किसी आदमी को धंधा मिलेगा तो उससे उसके परिवार का गुजारा अच्छी तरह चलेगा।
सर आपने भी देखा होगा आज युवा पर युवा लोग हैं उनकी नशे में लत बहुत लग चुकी है। युवा लोग नशे में जाते नज़र आ रहे हैं।
हाँ।
आपके क्या प्रयास रहेंगे ग्राम पंचायत को नशा मुक्त बनाने में?
हाँ, मेरा यही प्रयास रहेगा कि मैं एकदम ऐसे आदेश नहीं दे सकता कि नशा बंद कर दो, क्योंकि आदेश तो कौन मानेगा, लेकिन हम प्रेरित करेंगे, बड़े बूढ़े हैं उनको समझाएँगे और जो युवा हैं उनको ही समझाएँगे।
हम्म। बिल्कुल।
जैसे कोई बीड़ी की लत पड़ गई है तो हम उनको हाथ जोड़ के कहेंगे कि भैया दस बार बीड़ी पीते हो तो प्रयास करो, सात बार पियो, फिर पाँच बार पियो, फिर तीन बार, फिर दो बार, फिर दिन में एक बार, करते करते बीड़ी छोड़ दो। तो जो बीड़ी छोड़ेगा उसके लिए हम उसके पीठ थपथपाएँगे और तो उसको क्या धन दे सकते हैं, पीठ थपथपाएँगे उसकी।
हम्म। बिल्कुल।
और जो दूसरी चीज़ों का कोई नशा है तो हम प्रयास करेंगे कि नशा वो बंद करे, क्यों कि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ दिमाग रहता है। शरीर स्वस्थ होगा तो सबसे पहला सुख है निरोगी काया।
बिल्कुल।
तो निरोगी काया करने के लिए हम युवाओं की टीम है उसको तैयार करेंगे और उसको लोगों में कुछ प्रेरित करेंगे, पुरस्कार वगैरह कोई ऐसी संस्था से लेकर के उनको दिलाएँगे।
बिल्कुल।
मैं ये नहीं कहता कि मैं पुरस्कार दूँगा, लेकिन जो कोई संस्थाएँ होगी, टीम होगी, तो वो जो है उनको नशा छुड़ाने के लिए उनको जो प्रोत्साहन के रूप में कुछ देगा तो नशा छूट जाएगा तो उसका शरीर स्वस्थ होगा, पर्यावरण शुद्ध होगा, वातावरण शुद्ध होगा और जो है सबसे बड़ी यही होगी कि समाज का सुधार होगा।
नहीं बिल्कुल। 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 सर आप अपनी ग्राम पंचायत को चैनल के माध्यम से क्या अपील करना चाहेंगे?
हम तो हमारी ग्राम पंचायत में चैनल के माध्यम से यही अपील करते हैं कि भाई स्वच्छ राजनीति करके एकदम स्वच्छ और उज्जवल प्रसार करना, मेरे बारे में ही कोई कहो तो उज्जवल प्रसार करना, स्वच्छ रूप से प्रसार करना, किसी प्रकार से लोगों को अफवाह फैला के उसे जो है भ्रमित न करना और स्वस्थ राजनीति से जो भी मेरे लिए भी मतदाता है मतदाता है तो वो कहे भाई किरताराम के लिए ऐसा करो ऐसा करो। लेकिन स्वस्थ, एकदम स्वस्थ करेंगे तो हमारा जो परिणाम होगा वो स्वस्थ होगा। और किसी प्रकार से अपने उल्लंघन करके भाई जीतना भी गलत है।
बिल्कुल।
तो जनता जो स्वस्थ राजनीति से मतदाता मेरे को जो है करेंगे तो वो मुझे भी खुशी होगी और मुझे पछतावा नहीं होगा कि देखो ऐसे ऐसे कुछ करके हम आ गए, ऐसा नहीं।
बिल्कुल।
मेरे को लोग अंतरात्मा से चाहते हैं तो मेरे प्रति वो समर्थन करेंगे और मेरे को अंतरात्मा से नहीं चाहते हैं तो हम दूसरा उनको भ्रमित नहीं करेंगे, किसी प्रकार से भ्रमित नहीं करना है।
बिल्कुल। बिल्कुल। सर एक और बात मैं करना चाहूँगा विद्युतीकरण का, इसका भी बहुत बड़ा मुद्दा ग्राम पंचायत में बताया गया है, आप इसका निवारण कैसे करेंगे?
अब इसमें जो योजना लगेगी तो हम भाई इनकी सूची बनाएंगे, सूची बनाएंगे कि कितने परिवार हमारे गांव में राजस्व गांववार कितने वंचित हैं और जो वंचित हैं उनके सूची के अनुसार हम सरकारी योजना होगी और उन्हें भाई जो उच्च अधिकारी हैं उनको जो संबंधित प्रभारी उनको अवगत कराएंगे और वहाँ से जो योजना आएगी वो गांव में लागू करके ऐसा करेंगे कि कोई वंचित नहीं रहे। ये सर्वोत्तम विकल्प क्या है, जो सर्वोत्तम विकल्प है उसका ही हम चयन करेंगे।
बिल्कुल। बिल्कुल, धन्यवाद सर हमारे चैनल में बात करने के लिए।
धन्यवाद।
आज हम पहुंचे ग्राम पंचायत शहर। आज सरपंच पद के उम्मीदवार इन्होंने बताया हमारा सपना है ग्राम पंचायत का चौमुखी विकास करवाना, अगर जनता का साथ रहा तो विकास होगा। देखते रहे Rashtra Khabar. मैं शंकर बंसारी, मेरे सहयोगी रमेश कुमार।